आप देख रहे हैं MNS NEWS, सच जरूरी है।
नमस्कार, MNS NEWSLIVE में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अर्शी अंसारी। आइए देखते हैं देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरें। तेलंगाना में अमित शाह ने खेला बड़ा दांव,बोले BJPसत्ता में आई तो मुख्यमंत्री पिछड़ी जाति से होगा। गाजा पर यूएनजीए वोटिंग से भारत के गैर हाजिर रहने पर भड़की प्रियंका, बताया शर्मनाक। सतीश पूनिया का विवादित बयान प्रियंका गांधी को बताया। आइए देखते हैं खबरें विस्तार से। तेलंगाना में अमित शाह ने खेला बड़ा दांव,बोले BJPसत्ता में आई तो मुख्यमंत्री पिछड़ी जाति से होगा। जी हाँ, तेलंगाना विधानसभा चुनाव से पहले बीजेपी की सीनियर नेता और केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने बड़ा दांव खेला है। उन्होंने शुक्रवार को ऐलान किया है कि अगर BJPसत्ता में आती है तो तेलंगाना में भारतीय जनता पार्टी यानी भाजपा का अगला मुख्यमंत्री पिछड़ी जाति से होगा। अमित शाह ने सूर्यापेट में जन मर्जना सभा को संबोधित करते हुए कहा कि मैं आज तेलंगाना के लोगों से कहना चाहता हूं कि बीजेपी को अपना आशीर्वाद दे और बीजेपी की सरकार बनाए। बीजेपी तेलंगाना को पिछड़े वर्ग से मुख्यमंत्री देगी। तेलंगाना के विधानसभा चुनाव को देखते हुए बीजेपी राज्य में मुख्यमंत्री के चंद्रशेखर राव के नेतृत्व वाली सत्तारूढ़ भारत राष्ट्र समिति यानी बीआरएस को सत्ता से हटाने के लिए राजनीतिक रूप से काम कर रही है। इससे पहले गुरुवार को निजामाबाद के बीजेपी सांसद धर्मपुरी अरविंद ने कहा है कि बीजेपी आगामी राज्य विधानसभा चुनाव पूर्ण बहुमत से जीतेगी और कांग्रेस कई निर्वाचन क्षेत्र में तीसरे स्थान पर आएगी। भारतीय चुनाव आयोग यानी ईसीआई ने 9 अक्टूबर को घोषणा की कि तेलंगाना विधानसभा चुनाव 30 नवंबर को होंगे। वोटों की गिनती 3 दिसंबर को होगी। तेलंगाना में आगामी विधानसभा चुनाव में बीजेपी सत्तारूढ़ भारत राष्ट्र समिति और कांग्रेस के बीच त्रिकोणीय मुकाबला होने वाला है। 2018 में हुए पिछले विधानसभा चुनाव में बीआरएस 119 में से 88 सीटें जीतने में कामयाब रही थी और उसका वोट शेयर 47.4% था। कांग्रेस ने 19 सीटों के साथ दूसरे स्थान पर रही, उसका वोट शेयर 28.7% था। बढ़ते हैं अगली खबर की ओर। गाजा पर यूएनजीए की वोटिंग से भारत के गैर हाजिर रहने पर भड़की प्रियंका, बताया शर्मनाक। जी हाँ, संयुक्त राष्ट्र में इजराइल हमास युद्ध पर एक प्रस्ताव पेश किया गया है जो कि बहुमत के साथ परिसर पारित भी किया गया है। हालांकि भारत ने इस वोटिंग से खुद को अलग रखा। कांग्रेस पार्टी के राष्ट्रीय महासचिव प्रियंका गांधी वाड्रा को भारत का ये स्टैंड पसंद नहीं आया, उन्होंने इसे शर्मनाक बताया है। आपको बता दें कि प्रस्ताव में संघर्ष विराम की अपील की गई थी। भारत इसे इसलिए खुद को अलग रखा क्योंकि इसमें आतंकवाद संगठन हमास को लेकर कुछ नहीं कहा गया है, जिसमें बीते 7 अक्टूबर को इजरायल पर हमाल, हमला कर दिया था। प्रियंका गांधी वाड्रा ने कहा कि भारत का यूएनजीए में वोटिंग से दूर रहना एक राष्ट्रीय के रूप में हमारे देश के जीवन भर से चली आ रही चीज के खिलाफ है। उन्होंने कहा, एक स्टैंड लेने के इनकार करना और चुपचाप देखना क्योंकि मानवता के हर कानून को नष्ट कर दिया गया है।
लाखों लोगों के लिए भोजन, पानी, चिकित्सा आपूर्ति, संचार और बिजली काट दी गई है। फिलिस्तीन में हजारों पुरुष, महिलाओं और बच्चों को मारा जा रहा है। एक राष्ट्र के रूप में हमारे देश जीवन भर उन सभी चीज़ों के खिलाफ खड़ा रहा है, इसके लिए वो बड़ा खड़ा रहा है। प्रियंका गांधी ने महात्मा गांधी को भी उद्धृत किया। उन्होंने लिखा, आंखों के बदले आंख पूरी दुनिया को अंधा बना देती है। सात अक्टूबर को हमास द्वारा अचानक किए गए हमले के बाद इजराइल द्वारा फिलिस्तीन क्षेत्र पर जवाबी हमले में शुरू करने के बाद गाजा में सात हज़ार से अधिक लोग मारे गए। इजराइल के चौदह हज़ार से अधिक लोग मारे गए थे, दो सौ से अधिक को बंधक बना लिया गया था। बढ़ते हैं अगली खबर की ओर। सतीश पूनिया का विवादित बयान, प्रियंका गांधी को बताया खलनायिका। जी हाँ, पीएम मोदी पर की टिप्पणी का दिया जवाब। राजस्थान विधानसभा चुनाव 2023 में अब ज्यादा समय नहीं बचा है और 25 नवंबर को यहां मतदान होना है। इससे पहले नेता एक दूसरे पर आरोप प्रत्यारोप लगाने में नहीं लगे हैं और जुबानी हमले कर रहे हैं। इसी बीच राजस्थान के उपनेता प्रतिपक्ष और बीजेपी नेता सतीश पूनिया ने प्रियंका गांधी को लेकर विवादित टिप्पणी कर दी है। उन्होंने कांग्रेस की राष्ट्रीय महासचिव को खलनायिका करार दिया है। दरअसल हाल ही में प्रियंका गांधी ने पीएम नरेंद्र मोदी द्वारा इक्कीस रुपए दान किए जाने वाली बातों पर सवाल खड़े किए थे, जिस पर सतीश पूनिया ने पलटवार किया है। इसी तरह की दिन भर की तमाम बड़ी खबरों से फिर कराओगे आपका रूबरू। तब तक देखते रहिए एमएनएस न्यूज नेटवर्क। मेरे साथ यानी अर्शी अंसारी के साथ। नमस्कार।
ये है MNS न्यूज नेटवर्क और आप देख रहे हैं MNS NEWS.